हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मेरा नाम अभिषेक कानोड़िया है और आपका फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे से चैनल SANDEEP COACHING CLASSES पर। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं सीरीज RL-Circuit। इससे पहले हमने प्योर रजिस्टिव सर्किट कंप्लीट कर लिया था, प्योर इंडक्टिव सर्किट भी कंप्लीट कर लिया था और प्योर कैपेसिटिव सर्किट भी कंप्लीट कर लिया था। कभी आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो सबसे पहले उस लेक्चर को वॉच करें, तभी ये लेक्चर समझ में आएगा, अदरवाइज ये लेक्चर थोड़ा सा मुश्किल तो पड़ने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर टॉपिक क्या है बच्चों, यहाँ पर आपने सीरीज में एक रजिस्टिव सर्किट लिया हुआ है, सीरीज में एक रजिस्टेंस है और साथ ही साथ एक इंडक्टर है। क्या है बच्चों, एक रजिस्टर है और साथ के साथ एक सीरीज में एक इंडक्टर है, जिसे आपने किससे कनेक्ट कर दिया है, जिसे आपने कनेक्ट किया है एक एसी सप्लाई से। <clears throat> आपने इसे कनेक्ट किया हुआ है एसी सप्लाई से। तो मान लीजिए इस रजिस्टर का रजिस्टेंस कितना है, आर है, और इंडक्टर का इंडक्टेंस कितना है, एल है, और आपने इसे कनेक्ट जो किया है उसका ईएमएफ इक्वेशन कितनी है, तो E equals to E naught sine omega T, और बहुत सी बुक में V equals to V naught sine omega T भी लिखा हुआ है, तो आप ये दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। चलिए अब बच्चों आप थोड़ी सी कहानी समझते हैं। जैसे ही आप स्विच ऑन करेंगे, जैसे ही आप स्विच ऑन करेंगे तो यहां पर करंट फ्लो होने लगेगा, बिल्कुल करंट फ्लो होगा। अब आप एक चीज तो जानते हैं सीरीज के बारे में कि सीरीज में करंट हमेशा सेम होता है, तो यहां पर दोनों ही, दोनों ही रजिस्टर हो या इंडक्टर हो, दोनों से करंट सेम फ्लो होगा। पर करंट सेम फ्लो होगा पर क्या डिफरेंट होगा, तो आपको ये पता होना चाहिए भैया सीरीज में वोल्टेज डिफरेंट होता है। तो मान लीजिए इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है, वी आर। यहाँ पे आर इसलिए लिख रखा है क्योंकि वोल्टेज अक्रॉस किसके है, रजिस्टर के, और यहाँ पर वोल्टेज अक्रॉस किसके है, तो ये लिख देते हैं, इसे वी एल मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, वी एल मान लेते हैं। तो मैं यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ यहाँ पर क्या है। चलिए मैं कंसीडर लिखवा देता हूं, तो कंसीडर से आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, फिर कहानी आपको समझ में आएगी। तो कंसीडर, कंसीडर अ रजिस्टर, ठीक है बच्चों, मैं इसका कंसीडर लिखवा रहा हूं, सेकंड वाले का नहीं लिखवाऊंगा जिसमें हम आरसी पढ़ेंगे। तो consider a resistor of resistance, consider a resistor of resistance R and, and बच्चों क्या, and inductor and inductor of inductance, inductance L is connected in series, is connected in series with, with an AC supply, with an AC supply whose, whose voltage equation, ये वोल्टेज कौन सा होगा ये आपको पहले से पता है, instantaneous voltage equation is given by, बच्चों इसकी वोल्टेज इक्वेशन क्या होगी, तो वोल्टेज इक्वेशन होगी V equals to V naught sine omega t, और इसे मैं इक्वेशन नंबर क्या दे देता हूं बच्चों, फर्स्ट दे देता हूं। तो आपको ये बात तो समझ में आ गई होगी। जैसे ही आपने स्विच ऑन किया तो यहाँ पर करंट फ्लो होने लगेगा। करंट फ्लो हुआ तो वोल्टेज जो है अलग हो जाएगा। सर क्यों अलग होगा? क्योंकि सीरीज में करंट सेम होता है, ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ही बेसिक चीज़ है। करंट सेम होता है पर वोल्टेज जो होता है हर एलिमेंट के अक्रॉस डिफरेंट होता है। तो आर के अक्रॉस वोल्टेज we are ले लिया और एल के अक्रॉस वोल्टेज कितना ले लिया, वी एल ले लिया। तो यहाँ पर हम लिखते हैं कि भैया suppose, suppose I current flows, I current flows through R and L। बच्चों याद रखिएगा करंट जो होगा सेम होगा, एंड हमने मान लिया कि भैया वी आर जो है वो क्या है, वी आर जो है वोल्टेज अक्रॉस आर है और वी एल क्या है, तो वी एल जो है वो है वोल्टेज अक्रॉस एल है। ठीक है बच्चों, तो वी आर और वी एल के बारे में पता चल गया होगा आपको। ठीक है बच्चों, आपको वी आर और वी एल के बारे में आइडिया लग गया होगा कि वी आर जो है वोल्टेज अक्रॉस रजिस्टर है और वी एल जो है वो वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर है। अब बच्चों थोड़ी सी कहानी पिछली बार की मैं पूछना चाहूँगा। बच्चों क्या आप थोड़ी बात जानते हैं क्या सर, क्या आप लास्ट लेक्चर को पूरा अच्छे से वॉच करके आए हैं? तो आप कहेंगे कि हाँ सर देखा तो है, पर आपने उसमें एक खास बात नोट की होगी, कभी आपको खास बात पता होगी तभी ये लेक्चर समझ में आएगा। तो देखिए खास बात क्या है। सबसे खास बात यह है कि बच्चों कभी हम बात करें सिर्फ रजिस्टिव सर्किट की, किसकी बच्चों, सिर्फ रजिस्टिव सर्किट की, जो हमारा फर्स्ट टॉपिक था। रजिस्टिव सर्किट में बच्चों याद कीजिए करंट, करंट और वोल्टेज जो होता था सेम फेस में होता था। याद कीजिए सेम फेस का मतलब दोनों के बीच का फेस एंगल कितना होता था, 0 डिग्री। ये हमने लेक्चर नंबर 1 में पढ़ा था कि करंट और ईएमएफ में, यहाँ पे ईएमएफ वर्ड यूज नहीं कर रहा हूँ, वोल्टेज यूज कर रहा हूँ। तो current and EMF are in the same phase. Same phase का मतलब दोनों के बीच का एंगल 0। बच्चों याद होगा हमने कुछ ऐसा ऐसा डायग्राम बनाया था, याद कीजिए, यहाँ पर ईएमएफ बनाया था और करंट भी इसी जगह पर था, ठीक है। मैंने यहाँ पर ऐसा डायग्राम भी बनाया था कि भैया ईएमएफ और करंट जो होगा वो सेम फेस में होगा, क्योंकि दोनों के बीच का फेज डिफरेंस कितना होने वाला था, जीरो डिग्री। ये आपको याद होना चाहिए, रिमेंबर होना चाहिए। चलिए अब इसके बाद इंडक्टर के बारे में याद कीजिए मैंने क्या कहा था। ये डायग्राम आपको याद आ रहा होगा, कुछ डायग्राम ऐसा था, ईएमएफ इस जगह था, याद कीजिए ईएमएफ इस जगह था, और करंट जो था वो लैग कर रहा था। लैग मैंने हिंदी में भी लिखा था, लैग का मतलब होता है पीछे चलना, तो करंट जो था वो इस जगह था, वो भी लैग कर रहा था कितने एंगल से बच्चों, 90 डिग्री या फिर कहें पाई बाय टू से। <coughs> तो कभी आप ध्यान से देखें तो लैगिंग कौन कर रहा है, लैग कौन कर रहा है, तो करंट लैग कर रहा है। करंट लैग कर रहा है वो भी कितने एंगल से, 90 डिग्री के एंगल से। तो करंट जो है, मैं करंट को इस जगह बना देता हूं। सर करंट को इस जगह क्यों बनाया, इस जगह इसलिए बनाया क्योंकि हम एक्स एक्सिस पर करंट को लेना चाहते हैं। सर क्यों लेना चाहते हैं, क्योंकि भैया रजिस्टर और इंडक्टर के केस में करंट सेम है, तो कोई चीज सेम है तो उसे सेम एक्सिस पे लेना पड़ेगा। तो करंट को हमने कहां पर ले लिया बच्चों, सेम एक्सिस मतलब एक्स एक्सिस पर, तो करंट इस जगह हो गया। और जो वोल्टेज होगा वो कहां पर होगा बच्चों, इस जगह पर। बहुत से बच्चों को इस बारे में थोड़ा सा आइडिया नहीं है, मैं समझा दूं ये क्या है। मैं सिर्फ पाई बाय टू लिखता हूं क्योंकि आप मैथ्स के स्टूडेंट हो, चाहे बायो के भी हो, आपको ये पता होना चाहिए कि भैया 90 को पाई बाय टू लिखते हैं। तो बच्चों ये बात बताएं, ये क्या है, ये दोनों डायग्राम सेम है या अलग है? तो जवाब है सेम ही है। देखिए करंट यहां पर क्या कर रहा था, ईएमएफ से पीछे चल रहा था। यहां पर भी करंट जो है वो ईएमएफ, यहां पर हमने ईएमएफ वर्ड यूज नहीं किया है तो वोल्टेज यूज करेंगे। वोल्टेज जो है वो क्या कर रहा है, करंट जो है वो वोल्टेज से क्या चल रहा है, पीछे चल रहा है। सर कितना पीछे चल रहा है, तो जवाब है पाई बाय टू पीछे चल रहा है। तो यहां पर यह बात आपको पहले से पता होनी चाहिए, कभी ये पहले से पता हो तभी ये बात समझ में आएगी बच्चों, ये बात आपको पहले से ही पता होनी चाहिए। तो एक काम करते हैं, हम यहाँ पर रजिस्टिव सर्किट का पहले से बता देते हैं कि भैया रजिस्टिव सर्किट में याद कीजिए करंट और वोल्टेज जो होता है वो क्या होता है, सेम फेस में होता है। याद कीजिए, नहीं पता तो याद कीजिए, सेम फेस में होता है। और कभी हम इंडक्टिव सर्किट की बात करें या फिर कहें एल सर्किट की बात करें तो एल सर्किट में करंट जो होता है वो पीछे चलता है। सर कितना पीछे चलता है वोल्टेज से, तो वोल्टेज से पीछे चलता है वो भी कितना, पाई बाय टू से। सही है। अब हम इन दोनों को क्या कर रहे हैं, सेम डायग्राम में बनाएंगे। सर सेम में क्यों, क्योंकि देखिए ना तो ये सिर्फ आर सर्किट है, ना तो सिर्फ ये एल सर्किट है, ये एक सीरीज RL-Circuit है। और सीरीज RL-Circuit में दोनों की बात होगी और दोनों में कॉमन क्या है, तो दोनों में कॉमन है कि करंट दोनों में क्या हो रहा है, सेम फ्लो हो रहा है। तो हम इन दोनों का कॉमन क्या बनाएंगे, फेजर डायग्राम।
क्या बनाएंगे बच्चों? फेजर डायग्राम बनाएंगे, वो भी कौन सा? कॉमन। कॉमन क्यों बना रहे हैं समझ में आ गया होगा कॉमन क्यों। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। तो बच्चों कभी हम फेजर डायग्राम बनाएं तो देखिए दोनों का जो कॉमन चीज़ है वो क्या है? करंट है, उसे हमने एक्स एक्सिस पे बना दिया। दोनों में क्या चीज़ सेम है? करंट है, बना दिया। बच्चों रजिस्टिव सर्किट में करंट और वोल्टेज जो होता है सेम फेस में होता है, तो हमने वीआर को करंट और वोल्टेज को सेम फेस में बना दिया और यहाँ पर एक ओरिजिन पॉइंट ले लिया ओ, ठीक है। अब आप देखें कभी हम एल सर्किट की बात करें तो एल सर्किट में वोल्टेज 90 डिग्री से पीछे चलता है, अ, करंट 90 डिग्री से क्या होता है, लैग करता है। करंट लैग करता है तो करंट लैग कर रहा है तो वोल्टेज जो होगा वो ऊपर आएगा, हाँ है ना बच्चों? देखिए ना बच्चों करंट पीछे चल रहा है, पीछे 90 डिग्री से, कितने एंगल से? 90 डिग्री से पीछे चल रहा है। तो जो वी आर क्या है ये पता चल गया होगा और वी एल क्या है ये भी आपको पता चल चुका होगा, ठीक है। अब बच्चों एक बात बताएं, वी आर और वी एल जो है इन दोनों को प्रोड्यूस किस वोल्टेज ने किया? तो आप कहेंगे एसी सप्लाई के वोल्टेज ने। तो कहीं ना कहीं वी आर और वी एल का जो रज-, अ, रिएक्ट, अ, क्या बोलते हैं उसे, इसे कहेंगे रिजल्टेंट। रिजल्टेंट जो होगा कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में होगा। वी आर और वी एल के बीच का रिजल्टेंट जो होगा वो वी जो होगा वो इस जगह होगा, ठीक है। तो बच्चों हम इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं। कभी हम वेक्टर फॉर्म में लिख रहे हैं तो क्या यहाँ से triangle, uh, parallelogram law of vector addition लगा सकते हैं? तो ये वी एल है तो इसके पैरेलल में ये वाला वोल्टेज भी क्या होगा, वी एल होगा, होगा। और वी और आई के बीच के वोल्ट, अ, एंगल को हम क्या बोलते हैं, फेस एंगल, ठीक है। तो आप कहेंगे सर ये क्या था, ये एंगल क्या है? तो ये एंगल तो जीरो है सर। किस केस में? करंट और वोल्टेज are के केस में। और यहां पर फेस एंगल कितना है, पाई बाय टू। पर बच्चों ये दोनों डायग्राम जो है कंबाइंड डायग्राम है, और कंबाइंड डायग्राम में आप देखेंगे कि करंट पीछे चल रहा है वोल्टेज से, वो भी कितना, फाई एंगल से। हमें एंगल निकालना है, वो एंगल कितना होगा। ये डायग्राम कैसे बना आपको समझ में आया? देखिए शायद से यहाँ पे क्लियरिटी समझ में नहीं आई हो तो देखिए इस डायग्राम को मैंने यहाँ बना दिया और इस डायग्राम को भी मैंने इसी पे बनाया, दोनों में कॉमन क्या है, करंट सेम है। पर बच्चों वी आर और वी एल का रिजल्टेंट तो होगा ना, वो रिजल्टेंट कहाँ होगा, इन दोनों के बीच में। तो मैंने रिजल्टेंट बना दिया। अब मैंने parallelogram law of vector addition के हिसाब से यहाँ पर एक पैरेलल लाइन खींची, यहाँ पर एक कंस्ट्रक्शन किया, तो ये लाइन क्या होगी, वी एल होगी, होगी सर।
ये कितनी होगी बच्चों, वी एल होगी। अब ये है आपका, ये वो वोल्टेज है जो आपने दिया है और ये वो करंट है जो आपको मिला है, तो इन दोनों के बीच के एंगल को ही तो फेस एंगल कहते हैं, जिसे हम बचपन से पढ़ते हैं। तो अब यहाँ पर मैं क्या लगाने जा रहा हूँ, आगे की कहानी पर समझाने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं हेडिंग डालूंगा, हेडिंग नहीं, एक काम करते हैं शुरू से ही कर देते हैं हम। यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं। क्या लगाते हैं बच्चों, बाय, क्यों लगा रहा हूँ आपको समझ में आएगा, बाय पाइथागोरस थ्योरम। आपको इस बारे में पता होना चाहिए भैया, इस केस में करंट जो होता है लैग करता है, वो भी नहीं, सॉरी, अ, करंट जो होता है सेम फेस में होता है और इसमें करंट जो होता है वो लैग करता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो भैया बाय पाइथागोरस थ्योरम लगाएं तो पाइथागोरस थ्योरम से बोले क्या होगा, तो आप कहेंगे सर पाइथागोरस तो वर्ल्ड फेमस है, H square equals to P square plus B square, बिल्कुल। अब कभी आप इस ट्राइंगल की बात करें जिसे मैं शेड कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, ये देखिए शेडिंग कर चुका हूँ मैं। तो इस ट्राइंगल की बात करें तो इसमें हाइपोटेनियस क्या होगा, ये वाली टर्म, मतलब कि रिजल्टेंट वोल्टेज। परपेंडिकुलर क्या होगा, वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर होगा वी एल स्क्वायर। और बेस क्या होगा, तो बेस जो होगा वो वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टेंस होगा, बिल्कुल सही सर। अब जो कभी आप ध्यान से देखें तो वी एल है क्या, तो वी एल जो है वो है वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर। तो ओम्स लॉ से वी एल कितना होगा, अब भाई ओम्स लॉ से V equals to क्या होता है, I R, पर यहाँ पे आर नहीं आएगा, बोलो क्या आएगा, एक्सएल। क्यों सर, हम तो भूल गए एक्सएल क्या होता है। तो बच्चों आपसे एक बार मैं इसको भी समझा देता हूँ। We are क्या होगा, तो we are जो होगा, we are जो होगा क्या होगा, वोल्टेज अक्रॉस रेजिस्टेंस, और ओम्स लॉ से V equals to क्या होता है, I R. अब बच्चों ये we are कितना होगा, I R, ठीक है, यहाँ पे मेंशन भी कर देते हैं कि we are जो होगा वो कितना होगा, I R, और वी एल जो होगा वो क्या होगा, ओम्स लॉ से I R तो हो नहीं सकता क्योंकि इसके अक्रॉस रेजिस्टेंस are शब्द तो यूज होगा नहीं। इसके लिए कौन सा शब्द यूज होगा जो करंट के फ्लो को अपोज करता है, तो क्या शब्द यूज होगा बच्चों, एक्सएल। याद कीजिए लास्ट टाइम हमने इस पे बहुत चर्चा की थी, रजिस्टर का और इंडक्टर का। रजिस्टर के केस में आर जो है करंट के फ्लो का अपोज करता है और इंडक्टर के केस में एक्सएल करंट के फ्लो को अपोज करता है। इसकी यूनिट भी ओम होती है, इसकी यूनिट भी ओम होती है, ठीक है। तो यहाँ पर वीएल की जगह हम क्या लिखेंगे बच्चों, वीएल की जगह लिखेंगे आई एक्स एल का स्क्वायर और वीआर की जगह हम क्या लिखेंगे, I R का स्क्वायर, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर आप कभी देखें तो ये भी आई स्क्वायर है, ये भी आई स्क्वायर है, तो आई स्क्वायर क्या कर लिया मैंने, कॉमन ले लिया, और यहाँ पर क्या बचा, XL square plus R square. अब क्या करें, क्या करें, क्या करें, क्या करें, इस आई स्क्वायर को नीचे ले जाएं। क्या करें बच्चों, आई स्क्वायर को नीचे ले जाएं और ये क्या लिखा हुआ है, XL square plus R square. ठीक है, ये यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, होल स्क्वायर, और इसे थोड़ा पलटा के लिख दें। ऐसा इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि हमने पहले आर को लिखा है और फिर एल को, तो यहाँ पे भी आर और एल बाद में आ जाएगा। ठीक है, अब बच्चों ये स्क्वायर, ये स्क्वायर जो है इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट। तो V upon में I under root of R square plus X L square. अब बच्चों V upon I क्या होता है, तो आप सोचे ओम्स लॉ से V upon I क्या होता है, तो आप कहेंगे सर ओम्स लॉ तो हम भूल जाते हैं बार बार, आप ही याद दिलाते हो। ओम्स लॉ होता है V equals to I into current के फ्लो को अपोज करने वाला। ठीक है, मैं इसे जिग जिग क्यों बना रहा हूँ मैं बताऊंगा। तो बच्चों बताओ ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है, तो आप कहेंगे करंट के फ्लो को अपोज करने वाला। कभी मैं V upon I लिख दूं तो ये क्या होगा, ये होगा करंट के फ्लो को अपोज करने वाला। मैं आर क्यों नहीं लिख रहा हूं, मैं आर इसलिए नहीं लिख रहा हूं क्योंकि ये कोई सिर्फ रजिस्टिव सर्किट तो है नहीं। मैं एक्सएल क्यों नहीं लिख रहा हूं क्योंकि ये सिर्फ इंडक्टिव सर्किट नहीं है। ये कौन सा सर्किट है, आरएल सर्किट है। तो ना तो मैं आर शब्द यूज कर सकता हूं, ना मैं एक्सएल शब्द यूज कर सकता हूं कंबाइंड सर्किट के लिए। तो मैं क्या यूज करूंगा, एक नया शब्द यूज करने जा रहा हूं। मैं V upon I को क्या नाम देने जा रहा हूं, Z। क्या नाम देने जा रहा हूं बच्चों, Z। Sir ये Z क्या होता है बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा। तो Z जो है वो क्या है सर, Z क्या है, तो where Z is, where Z is V upon I, जिसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं, impedance, impedance of R L circuit. क्या बच्चों, impedance of R L circuit. अब आपसे कोई पूछे कि इसका काम क्या है, तो भैया इसका काम क्या है कोई बता सकता है? इसका काम करंट के फ्लो का अपोज करना, किस में, आर सर्किट में। एक्सएल का काम क्या है, करंट के फ्लो का अपोज करना, किस सर्किट में, एल सर्किट में। तो Z का काम क्या है, Z का काम भी वही है, करंट के फ्लो का अपोज करना इन आर एल सर्किट। सही है बच्चों। तो इसका काम क्या है, काम क्या है, तो नाम तो समझ में आ गया, it opposes the flow of current. पर कौन से सर्किट में बच्चों, आर एल सर्किट में। कभी हम यूनिट की बात करें तो इसकी यूनिट वही होगी जो होती आई है, बोलो क्या, ओम। इसकी यूनिट वही होगी जो ओ-, होती आई है। तो बच्चों एग्जाम में कभी क्वेश्चन आता है आर एल सर्किट के ऊपर तो बहुत सारी च-, चीज़ें पूछी जाएगी, जैसे कि फर्स्ट चीज़ क्या पूछी जाएगी, फेजर डायग्राम। क्या पूछा जाएगा, फेजर डायग्राम। दूसरा क्या पूछा जाएगा, इंपिडेंस। क्या पूछा जाएगा, इंपिडेंस। और तीसरी चीज़ क्या पूछी जाएगी, मैं यहाँ पर ये आपने लिख लिया होगा, इसे रफ करता हूँ बच्चों। तो तीसरी चीज़ क्या पूछी जाएगी वो बताता हूँ।
तो बच्चों तीसरी चीज क्या पूछी जाएगी, देखिए यहां पर आपको पता चल गया कि करंट के फ्लो को अपोज कौन करता है, कौन करता है? इंपिडेंस। यूनिट क्या होती है? ओम। भैया आर की यूनिट भी ओम होती है, एक्सएल की यूनिट भी ओम होती है, बिल्कुल सही, एक्सएल की यूनिट भी ओम होती है, जेड की यूनिट भी ओम होती है, पर तीनों के नाम अलग-अलग क्यों हैं? क्योंकि सर्किट अलग-अलग है। रेजिस्टिव सर्किट में आर यूज होता है, इंडक्टिव सर्किट में एक्सएल यूज होता है और RL-Circuit में क्या शब्द यूज होता है? जेड यूज होता है, जिसे हम इंपिडेंस कहते हैं। यूनिट सेम है, करंट के फ्लो का अपोज करना काम भी सेम है, ठीक है। तो बच्चों एक्सएल के बारे में पता होना चाहिए, तो एक्सएल जो होता है ओमेगा एल होता है, ये लिखते रहें। तो चले अब आगे बढ़ते हैं हम, हमें निकालना है कि भैया ये जो फेजर डायग्राम बनाया है उसमें ये करंट कितना पीछे चल रहा है, फेस एंगल बनाना है, नहीं आया है मैं बताता हूँ। देखिए आपने इन दोनों का कंबाइंड डायग्राम बनाया था, कंबाइंड डायग्राम बनाने के बाद इस VL और VR का रिजल्टेंट बीच में आया था, तो इतना तो समझ में आ गया होगा कि V यहां पर है और करंट यहां पर है, तो V और I में कौन डायग्राम में पीछे दिख रहा है? तो आप कहेंगे सर करंट पीछे दिख रहा है। कितने एंगल से पीछे दिख रहा है? वो है फाई एंगल। ये एंगल कुछ भी हो सकता है, एक्यूट एंगल हो सकता है, ये एंगल कुछ भी हो सकता है, 30, 40, 45, 46, 47, 50, 58, 78, 79, 89, पर 90 नहीं हो सकता। बोलो क्यों? क्योंकि 90 हो गया एंगल तो ये सिर्फ कौन सा सर्किट बन जाएगा? प्योर एल सर्किट। इसलिए ये एंगल जो होगा वो क्या होगा? एक्यूट एंगल होगा। सर एग्जैक्टली कितना होगा? तो फॉर्मूले से निकाल लेते हैं। तो बच्चों हम यहाँ पर निकाल लेते हैं फ्रॉम कौन सा डायग्राम, हम यहाँ पर फेजर डायग्राम से ये वैल्यू निकाल लेते हैं। बच्चों बताओ क्या मैं यहाँ पर टेन थीटा लगा सकता हूँ? हाँ सर लगा सकता है, टेन थीटा तो हम राइट ट्रायंगल में कहीं भी लगा सकते हैं। तो टेन थीटा क्या होगा? परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। तो टेन फाई जो होगा वो होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर कौन है? वी एल है, और बेस कौन है? वी आर है। चेक कर लीजिए, टेन फाई परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। वी एल कितना होता है? तो वी एल जो होता है वो होता है आई एक्स एल। देखिए वी एल जो होता है आई एक्स एल, और वी आर क्या होता है? तो वी आर होता है I R. आई से आई कैंसिल, तो कितना बचेगा बच्चों? एक्स एल बाय are. तो कभी आपको फेस एंगल निकालना है, फेस एंगल निकालना है तो फाई को यहीं रहने दे, ठीक है। आप एक्सएल की जगह एक और शब्द भी यूज कर सकते हैं, क्या बच्चों? Omega एल अपॉन are. तो यहां से फाई की वैल्यू जो आएगी बताए क्या आएगी? तो फाई की वैल्यू आएगी टेन इनवर्स, फाई की वैल्यू क्या आएगी? Tan inverse XL by R, या फिर कहें फाई की वैल्यू क्या आएगी? तो tan inverse omega L by R, ठीक है। तो यहां पर आपने क्या निकाल दिया?
आपने निकाल दिया कि फेस एंगल कितना होगा, वो एग्जैक्टली कितना होगा ये हमें नहीं पता, बस हमें ये पता है कि जो भी होगा वो एक्यूट एंगल होगा, और वो किस वैल्यू से निकलेगा, एक्सएल बाय are से। ठीक है, एक्सएल की वैल्यू क्या होती है, ओमेगा एल। यहाँ पे भी आप एक्सएल की जगह क्या लिख सकते हैं, ओमेगा एल लिख सकते हैं। तो जब भी न्यूमेरिकल आएगा तो आपको एक्सएल की जगह क्या लिखना होगा, ओमेगा एल यहाँ पर लिखना होगा। क्लियर है। अब यहाँ पर आपने फेस एंगल भी निकाल लिया। अब फेस एंगल निकालने के बाद और भी चीज़ें बचती हैं जो मैं बताता हूँ। देखिए अब यहाँ पर फेस एंगल निकलने के बाद अब आपको ये तो पता चल गया कि करंट लैग कर रहा है, पर कितना लैग कर रहा है अब मैं समझाता हूँ। तो हम यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, इंस्टेंटेनियस करंट इक्वेशन। अब बच्चों बताओ करंट क्या हो रहा है, तो करंट लैग कर रहा है, वो भी कितने एंगल से, फाई एंगल से। तो याद कीजिए इक्वेशन क्या होनी चाहिए, इक्वेशन होनी चाहिए I equals to I naught sine omega T. अब बच्चों बताओ लास्ट लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, हमने यहां पर देखा था या तो प्लस पाई बाय टू हो रहा था या फिर माइनस पाई बाय टू हो रहा था, पर इस बार देखें यहाँ पे करंट पीछे चल रहा है, वो भी कितना पीछे चल रहा है, फाई एंगल से। तो यहाँ पर आएगा ओमेगा टी माइनस फाई। ठीक है, यहाँ पर समझ में आया, ये करंट की इक्वेशन हो गई। यहाँ पर आई नॉट क्या है सर, आई नॉट जो है वो है मैक्सिमम करंट। और बच्चों करंट कैसे निकालते हैं ओम्स लॉ से, तो I equals to होगा V upon में, V upon में क्या होता है बच्चों, करंट को अपोज करने वाला, और करंट को अपोज इस टॉपिक में कौन कर रहा है, आर नहीं कर रहा है, आर और एक्सएल का मिक्सचर कर रहा है, और इन दोनों का मिक्सचर क्या है, Z है। तो V naught by Z, और Z की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए क्या, R square plus X L square. ठीक है, तो यहाँ पर मैं रेड पेन से इसको अलग एक टॉपिक बना देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाए ये अलग चीज़ है। तो एग्जाम में आपसे क्या-क्या पूछेंगे बच्चों, एक तो इस पे नोट डाउन कर ले कि फेजर डायग्राम बनाओ, ये वाला फेजर डायग्राम बनाओ। दूसरी चीज आपको इंपिडेंस का इंपिडेंस का हाँ, डेरिवेशन करके दिखाना है। तीसरा फेस एंगल का, चौथा आपको इंस्टेंटेनियस करंट की इक्वेशन निकाल के दिखानी है। थोड़ा सा टॉपिक थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था, पर कंफ्यूजिंग तब होगा जब आपको पुराना नहीं आता होगा। पुराना आता है तो इन दोनों का कंबाइंड डायग्राम बना के आपको सिर्फ मैथ्स लगाना है, पाइथागोरस लगानी है साथ के साथ। यहाँ पर भी आपने मैथ्स का ही इस्तेमाल किया है और यहाँ पर भी आपने दिमाग का इस्तेमाल किया है कि करंट पीछे चल रहा है, कितना पीछे चल रहा है, फाई एंगल से, और फाई कितना है, ये फाई यहाँ से निकाल हम सकते हैं। तो इसे नोट डाउन कर लें बच्चों जल्दी से।
चलिए बच्चों, अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट टॉपिक का नाम क्या है? Series RC circuit. RC circuit क्या होता है मैं आपको बताता हूं। देखिए, आर का मतलब यहां पर है कि भैया प्योर रजिस्टिव सर्किट, और सी का मतलब यहां पर सीरीज में एक कैपेसिटर लिया हुआ है। क्या लिया है बच्चों? कैपेसिटर लिया हुआ है, और आपने इन दोनों को कनेक्ट कर दिया है किससे? एक एसी सप्लाई से। किससे बच्चों? एसी सप्लाई से। इस एसी सप्लाई की वोल्टेज इक्वेशन क्या ले लें बच्चों? V naught, V naught sine omega T, ठीक है। और यहाँ पर एक रजिस्टर लिया है जिसका रेजिस्टेंस है आर, और एक कैपेसिटर लिया है जिसका कैपेसिटेंस कितना है? सी है। कैपेसिटेंस कितना है बच्चों? सी है, ठीक है। अब आप जैसे ही स्विच ऑन करेंगे, जैसे ही स्विच ऑन करेंगे तो करंट फ्लो होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हुआ। और आप सभी लोग जानते हैं कि सीरीज में करंट क्या होता है, सेम होता है। तो सीरीज में करंट जो होगा वो सेम होगा। करंट सेम होता है बच्चों, करंट सेम होता है, पर इस रजिस्टर के अक्रॉस वोल्टेज डिफरेंट होगा, तो वोल्टेज we are होगा, और इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या होगा, डिफरेंट होगा, जो कि वी सी होगा। ये आपको पता होना चाहिए बच्चों, बेसिक चीज़ें हैं। सीरीज में करंट हमेशा सेम फ्लो होता है, पर हर एलिमेंट के अक्रॉस वोल्टेज जो होता है डिफरेंट होता है। ये बात आगे समझ में। अब बच्चों रजिस्टिव सर्किट में आपको कुछ पता होना चाहिए। सर क्या आपको कभी रजिस्टिव सर्किट के बारे में जानकारी हो तो बताएं। रजिस्टिव सर्किट में करंट और करंट और वोल्टेज जो होता है वो सेम फेस में होता है। सेम फेस का मतलब दोनों के बीच एंगल कितना होता है, 0 डिग्री का। और वही कभी हम कैपेसिटिव सर्किट की बात करें, सर कौन सा कैपेसिटिव? प्योर, ये सारे प्योर ही हैं, ये सारे प्योर, प्योर सर्किट है। तो प्योर सर्किट के केस में करंट लीड करता है। याद कीजिए मैंने कहा था करंट लीड करता है, और मैंने हिंदी में भी लिखा, लिखा था लीड का मतलब होता है आगे चलना, याद कीजिए। तो करंट लीड करता है वो भी किससे, वोल्टेज से, वो भी कितने एंगल से बच्चों, 90 डिग्री से। सर ये डायग्राम उल्टा क्यों बना? ये डायग्राम उल्टा इसलिए बना क्योंकि हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि करंट सेम एक्सिस पर हो। करंट क्या हो, सेम एक्सिस पे हो, तो करंट को आगे चलना है तो वोल्टेज को क्या होना पड़ेगा, पीछे चलना पड़ेगा। करंट लीड कर रहा है तो वोल्टेज को क्या होना पड़ेगा, पीछे चलना होगा। ये बात याद रखिए, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर मैं डायग्राम बनाना चाह रहा हूँ। देखिए करंट यहाँ पर और वोल्टेज जो होगा सेम फेस में, सेम फेस समझ गए होंगे आप लोग। और यहाँ पर एंगल कितना होता है ये भी पता होना चाहिए। एंगल है 0 डिग्री।
और यहाँ पर करंट लीड करता है तो करंट को यहाँ बनाना पड़ेगा और वोल्टेज को नीचे बनाना होगा, वोल्टेज को नीचे बनाना होगा। करंट यहाँ पर सेम फेस में और यहाँ पर करंट क्या होता है, लीड करता है। तो हम इन दोनों का क्या बना रहे हैं, कंबाइंड फेजर डायग्राम। क्या बना रहे हैं बच्चों, कंबाइंड फेजर डायग्राम। देखिएगा कंबाइंड फेजर डायग्राम कैसे बनाएँगे बच्चों। कंबाइंड, किसी चीज का आप कंबाइंड डायग्राम बना रहे हैं, दो अलग-अलग चीजों को सेम एक्सिस पे बनाना चाह रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे तो बच्चों देखिए, मैं यहाँ पर सबसे पहले ये करंट बना रहा हूँ आई, दिख रहा है बच्चों आई। अब बताओ आई और we are क्या होने चाहिए सेम फेस में, तो आई और we are same face में होने चाहिए, ठीक है, ये ओरिजिन है। और करंट जो होता है वो लीड करता है, तो बेटा एक मिनट रुकिएगा बच्चों, थोड़ी जगह अपन यूज कर लेते हैं। तो बच्चों ये बिल्कुल सही मैंने कहा था, गलत नहीं लिखा था वो। करंट और वोल्टेज जो होते हैं सेम फेस में होते हैं, ये ओरिजिन सेम, पर करंट लीड करता है किससे, वोल्टेज से। कैपेसिटिव सर्किट के केस में तो करंट जो है वो लीड करेगा, लीड मतलब यहाँ पर आएगा और वोल्टेज को क्या होना पड़ेगा, पीछे आना पड़ेगा। सही है बच्चों। आप कहेंगे सर ये डायग्राम पिछली बार से अलग है, क्यों अलग है बता सकते हैं आप? कभी RL-Circuit की बात करें तो RL-Circuit और RC-Circuit में कॉमन तो आर है, पर वहाँ पर एल था और यहाँ सी था, ठीक है। एल में, एल में क्या होता है, करंट लैग करता है, इसलिए यहाँ पर करंट लैग करेगा और वीएल ऊपर आता था। और सी सर्किट में करंट लीड करता है, इसका मतलब वीसी को पीछे आना पड़ेगा क्योंकि वो पीछे चल रहा है, ठीक है। अब बच्चों बताओ इन दोनों का रिजल्टेंट कहाँ आएगा, तो आप कहेंगे सर इन दोनों का रिजल्टेंट बीच में आएगा, बिल्कुल सही। इन दोनों का रिजल्टेंट कहाँ आएगा बच्चों, बीच में आएगा। ये वी आर को थोड़ा सा यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। इन दोनों का रिजल्टेंट कहाँ आएगा, बीच में आएगा। याद कीजिए पिछली बार हमने क्या किया था, कंस्ट्रक्शन किया था पैरेललोग्राम लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन से, तो यहाँ पर मैंने कंस्ट्रक्शन कर दिया। ये वीसी है तो ये भी क्या होगा, वीसी होगा, होगा कि नहीं होगा। अब बच्चों ये वी है, ये वी क्या है जो आपने वोल्टेज दिया, और आई क्या है जो करंट फ्लो हुआ। तो ये वी और आई के बीच का जो एंगल होता है इसे हम कहते हैं फेस एंगल। तो आपको यहाँ पर एक राइट ट्रायंगल नजर आ रहा होगा, और पिछली बार राइट ट्रायंगल में हमने क्या लगाई थी, पाइथागोरस थ्योरम, तो अभी भी लगा दें, अभी डरने की क्या बात है। तो हम यहाँ पर क्या लगाने जा रहे हैं बच्चों, बाय कौन सी थ्योरम, बाय पाइथागोरस थ्योरम। और पाइथागोरस थ्योरम वर्ल्ड फेमस है, क्या होती है, H square equals to P square plus B square. Hypotenuse क्या है, तो हाइपोटेनियस है वी, परपेंडिकुलर कौन है, वी सी, देख लीजिए ध्यान से, और बेस कितना है, वी आर.
V square as it is. बच्चों वी सी क्या है? वी सी है वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर, और वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर बोलो ओम्स लॉ से क्या होगा? I R. बेटा ओम्स लॉ सिर्फ I R नहीं होता, आर तब होता है जब सिर्फ प्योर सर्किट हो रजिस्टिव, पर कभी सी सर्किट है तो V equals to होगा आई एक्स सी, और कभी आर है तो V equals to I R. ये बात याद रख ले, आप नई दुनिया में घुस चुके हैं एसी सर्किट की दुनिया में। तो यहाँ पर we square और वी सी की जगह हमने क्या लिखा? आई एक्स सी, और वी आर की जगह हमने क्या लिखा? I R. अब बच्चों यहाँ पर आप ध्यान से देखें तो ये भी आई स्क्वायर है, ये भी आई स्क्वायर है, तो दोनों से आई स्क्वायर कॉमन लिया, तो यहाँ बचा X C square plus R square. Square I square को मैं नीचे ले गया पिछली बार की तरह, तो यहाँ क्या बचेगा? R square plus X C square, पलट के लिख दिया। ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, तो क्या हो जाएगा? We upon आई का होल स्क्वायर, ये भी बात सही है, तो R square plus X C square. अब ये स्क्वायर जो है इधर जाकर क्या हो जाएगा? स्क्वायर रूट, तो ये हो गया square root R square plus X C square. अब बच्चों बताओ ओम्स लॉ से we upon आई क्या होता है? आप देखें we upon आई, कभी आप देखें we upon I resistance होता है, पर इस केस में V upon I X C होता है। तो मैं कहूंगा न तो हम आर लिखेंगे, क्योंकि आर लिखते तो सिर्फ प्योर रजिस्टिव सर्किट होता, एक्स सी लिखते तो प्योर कैपेसिटिव सर्किट होता, इसलिए हम we upon आई को एक स्पेशल नाम से जानते हैं जो पिछली बार यूज किया था, वो होता है जेड। क्या होता है? जेड। तो जेड इक्वल्स टू क्या हो जाएगा? Under root of R square plus X C square. और बच्चों आप चाहें तो एक्स सी को क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन ओमेगा सी। ठीक है, एक्स सी की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। एक्स सी कितना होता है? वन अपॉन ओमेगा सी। यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ, एक्स सी जो होता है वो होता है one upon omega C. Sir Z होता क्या है इस बारे में तो चर्चा कीजिए। तो जेड जो होता है यहाँ पर लिख देता हूँ, where, where Z equals to impedance. बच्चों जेड क्या होता है? इंपिडेंस, नया नाम है। जैसे रेजिस्टेंस होता है, जैसे इंडक्टिव रिएक्टेंस होता है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है, वैसे ही इंपिडेंस होता है। काम सबका एक ही है, करंट के फ्लो का अपोज करना, पर करंट के फ्लो का अपोज किसमें करना? RC-Circuit में। तो वेयर जेड क्या है? इंपिडेंस ऑफ RC-Circuit. कभी हम इसकी यूनिट की बात करें तो बच्चों यूनिट वही होगी जो होती आई है। क्या? ओम। काम क्या है? काम है कि भैया it opposes the It opposes the flow of electric current. पर किसमें, किसमें बच्चों? RC-Circuit में करंट के फ्लो का क्या करता है? अपोज करता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये बात समझ में आ गई। अब बच्चों आपको फेजर डायग्राम आ गया, अब हमें क्या निकालना है? फेस एंगल निकालना है। क्या निकालना है बच्चों? फेस एंगल निकालना है। तो एग्जाम में आपको क्या क्या आएगा मैं पिछले टॉपिक में भी समझा चुका था, इस बार भी समझा दूं कि आपको क्या क्या निकालना है। एक तो फेजर डायग्राम आएगा, ठीक है, एक आएगा इंपिडेंस आएगा, ये वाला इंपिडेंस आएगा, एक फेजर डायग्राम आएगा और साथ के साथ फेस एंगल आएगा। तो फेस एंगल निकालने के लिए हम फेजर डायग्राम से क्या लगा देते हैं? टेन फाई लगा देते हैं। बच्चों बताओ टेन फाई क्या होगा? तो आप कहेंगे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। तो टेन फाई जो होगा वो होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और परपेंडिकुलर है वीसी और बेस क्या है? We are. कभी हम वीसी की बात करें तो वीसी जो होगा वो होगा आई एक्स सी और we are जो होगा वो I R, I C I cancel, तो कितना मिला? एक्स सी बाय are. तो यहाँ से फाई की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी? Tan inverse X C by R. ठीक है बच्चों, यहाँ पर हमें ये पता है, हमें ये पता है कि फेस एंगल जो होगा वो एक्यूट एंगल होगा, पर एग्जैक्ट कितना होगा वो हम यहाँ से निकाल सकते हैं। और बच्चों चाहें तो आप एक्स सी की जगह, एक्स सी की जगह क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन ओमेगा सी और आर पहले से ही। ठीक है, तो फाइव इक्वल्स टू हो गया tan inverse one upon omega C R. तो एग्जाम में क्या क्या आएगा ये बात समझ में आ गई। एक तो आएगा phasor diagram, impedance, phase angle, clear है, और साथ के साथ आएगा इक्वेशन ऑफ करंट। तो इसे मैं रफ कर देता हूं, ये आपने देख लिया होगा, समझ लिया होगा। चलिए तो अब हम इसी टॉपिक में देखते हैं equation of, equation of instantaneous current. Instantaneous current की इक्वेशन। तो आप कभी ध्यान से देखें, अब आप बताएं इस डायग्राम में वोल्टेज और करंट में कौन आगे है? तो आप कहेंगे सर करंट आगे है। कौन लीड कर रहा है? करंट लीड कर रहा है। कितने एंगल से लीड कर रहा है? तो आप कहेंगे फाई एंगल से लीड कर रहा है। कर रहा है कि नहीं? बच्चों याद रखिएगा, हमें लीडिंग और लेगिंग जो है करंट की बतानी है, ना कि वोल्टेज की। किसकी बतानी? करंट की। जैसे मैं आपको एक सीधा सा एग्जांपल दे दूं, मान लो इंडिया में मैच चल रहा है, क्रिकेट मैच चल रहा है, किसका? ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का। किसका मैच चल रहा है? ऑस्ट्रेलिया का और इंडिया का। कभी इंडिया जीतती है, कभी एक दिन मैच जीत जाती है इंडिया, तो अगले दिन न्यूज़पेपर में पता है खबर क्या आती है? खबर आती है इंडिया जीता। क्या लिखा आता है? इंडिया जीता।
पर कभी अगले दिन ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के मैच में ऑस्ट्रेलिया जीत जाती है तो पता है अगले दिन न्यूज़ में क्या आता है? इंडिया हारा। ये नहीं लिखा आता कि ऑस्ट्रेलिया जीता, क्या लिखा आता है? इंडिया हारा। क्यों लिखा आता है पता है? क्योंकि वो इंडिया को तवज्जो दे रहे हैं, इंडिया जीता इंडिया हारा। ऑस्ट्रेलिया का नामो निशान नहीं है, एंड में लिखा रहता है, बीच में लिखा होगा, पर क्या लिखा होगा? इंडिया जीता इंडिया हारा। वैसे ही हम इस टॉपिक में किसको तवज्जो देंगे? करंट को। या तो करंट लीड करेगा या करंट लैग करेगा। हम वोल्टेज की बात नहीं करते हैं, क्यों? क्योंकि वोल्टेज तो हमेशा फिक्स होता है, वोल्टेज फिक्स होता है, करंट लीड करता है या लैग करता है। तो यहां पर हम क्या बोलेंगे? करंट क्या कर रहा है? लीड कर रहा है, क्योंकि करंट आगे है, देखिए करंट आगे है, कितने एंगल से आगे है? फाई एंगल से। तो हम यहां पे लिखेंगे from, from phasor diagram it is, it is clear that phasor diagram, it is clear that current I leads the voltage by phi angle, by phi phase angle. ठीक है, फाई एंगल से क्या कर रहा है? लीड कर रहा है। तो बच्चों करंट की इक्वेशन क्या होगी? I equals to I naught sine omega t plus phi. इसे प्लस फाई क्यों किया है ये बात समझ में आ गई, क्योंकि ये फाई एंगल से क्या कर रहा है बच्चों? लीड कर रहा है, फाई एंगल से लीड कर रहा है। ठीक है, थोड़ा अच्छा लिख देते हैं। सर यहाँ पर आई नॉट क्या है? तो आई नॉट जो है वो है, सभी को पता है पर फिर भी लिख देते हैं, आई नॉट जो है टॉपिक का मैक्सिमम करंट है और मैक्सिमम करंट की वैल्यू क्या होती है? We not by Z होती है, अभी थोड़ी देर पहले लिखा था। और जेड की वैल्यू होती है under root of R square plus X C square. ठीक है, तो बच्चों फाई एंगल के बारे में हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो आप इसे जल्दी से नोट डाउन करें। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है जिसका नाम है R L C circuit, L C R circuit, R C L circuit. ये नाम इधर उधर कर ले, कुछ भी कर ले, पर मीनिंग एक ही होगा। आर एल सी कहें या एल सी आर कहें, बात एक ही, क्योंकि हम तीनों को क्या करने जा रहे हैं, सीरीज में रखने जा रहे हैं। तो नोट डाउन करें जल्दी से इसे। चलिए बच्चों अब हम एक नए टॉपिक की तरफ चलते हैं और नया टॉपिक जो है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है L C R series circuit. इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बिल्कुल डिटेल में समझाऊंगा और पूरे डेरिवेशन को अच्छे से क्लियर करूंगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए ये एल सी आर है, इसे आर एल सी कहो आर सी एल कहो, बात एक ही है। आप इसे आगे पीछे नाम कुछ भी लिख दें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बच्चों यहाँ पर हम तीन एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं, तो रजिस्टर हो गया पहला एलिमेंट, दूसरा इंडक्टर हो गया और तीसरा कौन सा एलिमेंट हुआ है, कैपेसिटर। इन तीनों को आपने कनेक्ट कर दिया है किस में, सीरीज में कनेक्ट किया है, वो भी किसके साथ कनेक्ट किया है बच्चों, एसी सप्लाई के साथ। तो एक रजिस्टर है जिसका रेजिस्टेंस है आर, इंडक्टर है जिसका इंडक्टेंस है एल और कैपेसिटर है जिसका कैपेसिटेंस है सी है।
ठीक है, तो अब कभी हम आगे की बात करें और आपने जो वोल्टेज सप्लाई दी है, वोल्टेज सप्लाई है V equals to V naught sine omega T. ठीक है, तो अब कभी आप जैसे ही करंट फ्लो करें, जैसे स्विच ऑन करें तो क्या होगा, स्विच ऑन करें तो करंट फ्लो होने लगेगा। और आपको एक बेसिक नॉलेज बार बार मैं बोल रहा हूं आना चाहिए, सीरीज में हमेशा करंट सेम होता है, मतलब इन तीनों में से करंट क्या फ्लो होगा, सेम फ्लो होगा, तीनों में करंट सेम फ्लो होगा। करंट सीरीज में सेम जरूर होता है, पर कभी हम बात करें तो वोल्टेज जो होता है वो इस आर के अक्रॉस अलग होगा, इसे हम वी आर नाम दे दें। इसके अक्रॉस वोल्टेज जो होगा वो वी एल होगा और इसके अक्रॉस जो वोल्टेज होगा वो क्या होगा, वी सी होगा। ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। तो आपको ये डायग्राम समझ में आया होगा, मैं अच्छे से और बना देता हूँ। बच्चों आपको ये पता होना चाहिए कि सीरीज में करंट सेम होता है, वोल्टेज अलग-अलग होता है। तो हम यहाँ पर इनके नाम लिख देते हैं कि भैया वोल्टेज इन तीनों के अक्रॉस अलग-अलग। हम इसे V1, V2, V3 इसलिए नहीं दे रहे हैं क्योंकि 1, 2, 3 में पता नहीं चलता है कि 1 किसका वोल्टेज है, 2 किसका है, इसलिए हमने उनके, अ, बेस में क्या लिख दिया है, आर लिख दिया है, जिससे पता चल जाए कि VR क्या है, वोल्टेज अक्रॉस रजिस्टर, VL क्या है, वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर, और VC क्या है, वोल्टेज अक्रॉस कैपेसिटर। अब बच्चों ये बात तो हुई। अब एक बात बताएं, कभी हम बात करें किसकी, रजिस्टिव सर्किट की, तो रजिस्टिव सर्किट में करंट जो होता है और वोल्टेज जो होता है सेम फेस में होता है, ये पता होना चाहिए। करंट और वोल्टेज सेम फेस में होता है, अभी थोड़ी देर पहले बताया था। और इंडक्टिव सर्किट में करंट लैग करता है, लैग करना मतलब करंट पीछे चलेगा तो आगे कौन चलेगा बच्चों, वोल्टेज, तो वोल्टेज आगे चलेगा। सर कितने एंगल से, तो आपको ये पता होना चाहिए कितने एंगल से, पाई बाय टू एंगल से। और कभी हम कैपेसिटिव सर्किट की बात करें, कैपेसिटिव सर्किट की बात करें तो कैपेसिटिव सर्किट में करंट जो होता है आगे चलता है, करंट लीड करता है। यहाँ पे करंट लैग कर रहा था, यहाँ पे करंट लीड करेगा, वो भी कितने वोल्टेज से या कितने एंगल से, पाई बाय टू से। ठीक है, तो यहाँ पर करंट लीड कर रहा है वीसी से बाय पाई बाय टू। अब हम इनका क्या कर रहे हैं, कंबाइंड फेजर डायग्राम बना रहे हैं। जब आप एग्जाम दे रहे हो तो पूरा सिस्टमेटिक लिखिएगा, हम पहले से क्या-क्या जानते हैं इस बारे में, मैं इस बार नहीं लिखवा रहा हूँ। तो इस बार सीधे से हम क्या बनाने जा रहे हैं, हम बनाने जा रहे हैं सभी का combined, combined phasor diagram. Combined मतलब बच्चों ये जो फेजर डायग्राम आपको दिख रहा है ये इंडिविजुअल फेजर डायग्राम है इसका, रजिस्टिव सर्किट का, इंडक्टिव सर्किट का और ये कैपेसिटिव सर्किट का। अब हम क्या बनाने जा रहे हैं, कंबाइंड। कंबाइंड का मतलब क्या, देखिए करंट तो यहाँ पर सेम फेस में है, करंट जो है हमने तीनों की एक्सिस पे करंट को सेम ले लिया है। क्यों? क्योंकि तीनों में एक ही चीज़ कॉमन है, करंट सेम फ्लो हो रहा है, तो करंट को हमने एक एक्सिस पे ले लिया। अब बच्चों करंट और वोल्टेज जो होता है सेम फेस में, तो करंट और वोल्टेज सेम फेस में होगा in case of resistive circuit. और करंट लैग करेगा किससे? वीएल से by pi by two in case of inductive circuit. ये देखिए मैंने ऊपर बना दिया वीएल को, और वीसी को आप क्या कर दें, नीचे बना दें। क्यों बना दें नीचे, ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी, नीचे बना दिया आपने। अब बच्चों ये ऊपर नीचे क्यों बन रहा है ये बात तो आपको क्लियर बहुत अच्छे से हो गई होगी, ठीक है। तो ये वीसी जो है वो नीचे बन रहा है। अब बच्चों एक बात बताएं, आपको एक वेक्टर की प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। क्या प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए कि भैया कभी आप किसी वेक्टर की डायरेक्शन को चेंज कर दें, जैसे वीसी यहाँ पे नीचे जा रहा है और कभी आपको उसे ऊपर ले जाना है तो आपको क्या लगाना होता है, उसके आगे नेगेटिव साइन, इसी को नेगेटिव वेक्टर कहते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इस वीसी को हमने वेक्टर होने के नाते इसे ऊपर ले गए, तो ऊपर ले गए तो वीएल में से क्या हो जाएगा, वीसी माइनस हो जाएगा। क्यों हुआ माइनस, क्या आप इसके बारे में जानकारी दे सकते हैं? चलिए मैं थोड़ा सा इसे सुंदर बना दूं। इसे हम ऊपर क्यों ले गए, हम यहाँ पर मान के चल रहे हैं, यहाँ पर केस वन मान के चल रहे हैं कि भैया वीएल जो है बड़ा है और वीसी क्या है, छोटा है, इसलिए मैंने वीसी को क्या कर दिया, नेगेटिव वेक्टर लिख दिया, तो ऊपर क्या हो गया, वीएल माइनस वीसी। बच्चों ऐसा भी तो हो सकता था, क्या हो सकता था, दूसरा केस बन सकता है। क्या, देखिए करंट और वोल्टेज सेम फेस में in case of resistive circuit, और ये रहा वीएल, ठीक है, और ये रहा क्या बच्चों, वीसी, ये रहा, कोई दिक्कत तो है नहीं। अब बच्चों ऐसा भी तो हो सकता है केस टू में, केस टू में क्या हो सकता है कि भैया इस बार वीसी बड़ा हो और वीएल क्या हो, छोटा। तो हम क्या कर सकते हैं, ये वीएल पॉजिटिव में है तो हम एक काम कर सकते हैं, इस वीएल को कहाँ ले जा सकते हैं, नीचे, ठीक है। दो केस बन सकते हैं ना भैया, हमें थोड़ी पता कि वीएल बड़ा है कि वीसी, मतलब इंडक्टर के अक्रॉस वोल्टेज ज़्यादा है कि कैपेसिटर के अक्रॉस। हो सकता है कि इनका और इसका वोल्टेज क्या हो, ऊपर नीचे हो, मतलब वीएल बड़ा हो और वीसी छोटा हो, या फिर वीसी बड़ा हो और वीएल छोटा हो। तो इस केस में दो केस अराइज होंगे, इस कंडीशन में दो केस अराइज होंगे कि भैया या तो वीएल बड़ा होगा या वीसी बड़ा होगा। कभी वीएल बड़ा है तो वीसी को आप नेगेटिव वेक्टर लिख दें, और कभी वीसी, वीसी बड़ा है तो वीएल को आप नेगेटिव वेक्टर लिख दें। पर इस केस में होगा क्या बच्चों, देखिए, अब देखिए इन दोनों के बीच का रिजल्टेंट यहाँ पर आएगा, आएगा बच्चों रिजल्टेंट इस जगह, और इन दोनों के बीच का रिजल्टेंट इस जगह पर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा बच्चों?
अब बच्चों कभी हम रिजल्टेंट यहाँ बना दें तो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन करना होगा और यहाँ पर ये V L minus V C, तो उसके अपोजिट साइड भी V L minus V C, और ये एंगल क्या होगा, फाई एंगल। और कभी हम यहाँ पर कंस्ट्रक्शन करें, कंस्ट्रक्शन यहाँ पर करें तो बच्चों ये कंस्ट्रक्शन यहाँ पर किया तो ये V C minus V L, तो ये सामने वाला भी क्या होगा, V C minus V L, और वी आर को मैं यहाँ बना देता हूँ जिससे कि कंफ्यूजन ना हो, तो ये वी आर यहाँ पर, ठीक है बच्चों। और ये वाला फेस एंगल क्या होगा, फाई, ठीक है। तो यहाँ पर ये V C minus V L है, V C minus V L. तो यहाँ पर दो केस बन रहे हैं, यहाँ पर भी एक राइट ट्रायंगल बन रहा है और यहाँ पर भी क्या हो रहा है, एक राइट ट्रायंगल बन रहा है, बन रहा है बच्चों। यहाँ पर कभी आप देखें कि करंट और वोल्टेज में करंट पीछे चल रहा है और इस केस में देखें वोल्टेज और करंट में तो करंट जो है वो लीड कर रहा है, आगे चल रहा है। तो यहाँ पे दो केस होंगे, करंट लैग भी कर सकता है और करंट लीड भी कर सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं। क्या लगाते हैं बच्चों, बाय कौन सी थ्योरम, बाय पाइथागोरस थ्योरम। तो यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगाई तो एच स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होगा, P square plus B square, hypotenuse बताए क्या होगा, वी स्क्वायर, परपेंडिकुलर क्या होगा, V L minus V C, और यहां पर क्या होगा, V C minus V L, एक ही बात है, V L minus V C. बच्चों एक बात बताएं, V L minus V C का स्क्वायर और V C minus V L का स्क्वायर सेम होगा या अलग होगा? तो आप कहेंगे सेम होगा। V L minus V C लिखो या V C minus V L लिखो, आंसर जो आएगा अलग आएगा, पर उनका जो स्क्वायर होगा वो सेम होगा। जैसे मैं आपको समझाता हूँ, देखिए आपसे कोई बोले four minus five minus two, बच्चों बताओ फाइव माइनस टू क्या होगा, टू माइनस फाइव क्या होगा? तो आप कहेंगे sir five minus two three होगा और two minus five minus three होगा, पर कभी हम इनका स्क्वायर करें तो आंसर तो दोनों का सेम होगा। क्लियर है? मतलब आप फाइव माइनस टू करें तो थ्री आएगा, टू माइनस फाइव करें तो माइनस थ्री आएगा, पर स्क्वायर की बात होगी तो आंसर तो सेम आएगा। तो यहाँ पर हम वैसे भी क्या कर रहे हैं, स्क्वायर कर रहे हैं, इसलिए आप V L minus V C लिखें या V C minus V L लिखें, बात एक ही है। और बेस कितना होगा, वी आर, दोनों के केस में वी आर, तो बेस कितना है बच्चों, वी आर. तो बच्चों वी एल की जगह हम क्या लिख देंगे, आई एक्स एल, जिसे हमने लास्ट टाइम बता चुके हैं, और वी सी की जगह आई एक्स सी और वी आर की जगह I R का होल स्क्वायर, ये होल स्क्वायर है। बच्चों कभी आप देखें तो यहाँ से आई कॉमन आ रहा है तो बाहर निकलेगा आई स्क्वायर, यहाँ से भी आई स्क्वायर, तो आई स्क्वायर क्या कर लिया मैंने, कॉमन ले लिया, तो अंदर क्या बचेगा, एक्सएल माइनस एक्सी का square plus R square. Same कहानी, इस आई स्क्वायर को नीचे ले जाएं और यहाँ पर थोड़ा पलटा के लिख लें तो R square plus XL minus XC का स्क्वायर।
बच्चों V square upon I square को क्या मैं होल स्क्वायर लिख सकता हूँ? हाँ सर लिख सकते हैं। होल स्क्वायर जो है इस तरफ जाएगा तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर रूट, तो ये हो जाएगा under root of R square plus XL minus X C का होल स्क्वायर। और V upon आई को हम एक स्पेशल नाम से नवाजेंगे और V upon आई को हम नया नाम क्या देंगे, Z, जो कि पिछली बार भी दिया था, पिछली बार भी दिया था। तो Z equals to under root of R square plus XL minus X C का होल स्क्वायर। और कभी आप थोड़ा सा और बढ़ाना चाहें तो Z equals to under root of R square, XL को हम लिख सकते हैं ओमेगा एल और XC को लिख सकते हैं वन अपॉन ओमेगा सी का होल स्क्वायर। क्लियर है? अब आपसे कोई पूछे Z क्या है, तो भैया Z कोई बदलने वाली चीज़ तो है नहीं, तो वेयर Z जो है वो है, Z जो है वो है impedance of, impedance of RLC-Circuit। इसकी यूनिट के बारे में चर्चा करें तो यूनिट क्या होगी इसकी, ओम होगी। और काम क्या होगा, तो बच्चों इसका काम है it opposes the flow of current in LCR-Circuit। ठीक है बच्चों, इसका काम क्या है, वही काम है जो हमेशा होता है, करंट के फ्लो का क्या करना, अपोज करना। करंट के फ्लो का क्या करना बच्चों, अपोज करना। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बच्चों पिछली बार हमने क्या निकाला था, इस बार भी निकालते हैं। हमने क्या निकाल लिया, इंपिडेंस निकाल लिया, फेजर डायग्राम बना लिया, दो अलग डायग्राम बना लिए। अब हम बनाते हैं, अब हम, अब हम, अ, निकालते हैं फेस एंगल। तो बच्चों फेस एंगल निकालने के लिए आपको फेजर डायग्राम में से टेन फाई लगाना होगा। क्या लगाना होगा बच्चों, टेन फाई। बच्चों टेन फाई क्या होगा, तो टेन फाई होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। और यहाँ पे लगाएँ तो बोलो क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। मतलब मैं इसे ऐसा लिख सकता हूँ, V L minus V C plus minus. Sir plus minus क्यों लिख रहे हैं, देखिए प्लस लिखता हूँ, सिर्फ प्लस लिखता हूँ तो V L minus V C होगा, और जब माइनस लिखता हूँ तो माइनस के कारण ये वी एल माइनस हो जाएगा और इस माइनस के कारण ये वी सी जो है वो प्लस हो जाएगा। तो दोनों केस आ गए ना, प्लस माइनस का मतलब एक बार, एक बार V L minus V C और एक बार V C minus V L. ठीक है, तो बच्चों tan phi as it is, ये प्लस माइनस, क्या मैं वी एल की जगह I x L लिख सकता हूँ और वी सी की जगह आई एक्स सी लिख सकता हूँ? हाँ सर लिख सकते हैं। और आई कॉमन भी ले सकता हूँ, हाँ लिख सकते हैं। अरे I X L I X C, I common ले लिया, आई से आई कैंसल, तो टेन फाई कितना होगा, प्लस माइनस XL minus X C by R. तो यहाँ से फाई की वैल्यू आ जाएगी कितनी, plus minus tan inverse X L minus X C by R. ठीक है, तो यहाँ पे फाई जो होगा वो प्लस माइनस क्यों है, क्योंकि यहाँ पर फेस एंगल, यहाँ पर देखिए यहाँ पर करंट लैग कर रहा है और यहाँ पे करंट लीड कर रहा है, तो दो केस यहाँ पर उत्पन्न होंगे, प्रोड्यूस होंगे, या तो करंट लीड करेगा या लैग करेगा। ठीक है, तो phi equals to tan inverse XL minus X C upon में आर, और चाहें तो आप और करके किसकी वैल्यू डाल सकते हैं, तो वैल्यू डाल सकते हैं आप एक्सएल की ओमेगा एल और एक्सी की क्या वैल्यू डाल सकते हैं, ओमेगा सी अपॉन में आर। ठीक है, तो यहाँ पर दो आंसर आ जाएंगे। यहाँ पर ये बात क्लियर हुई। तो एग्जाम में क्या क्या आएगा आपको क्लियर होते जा रहा है। एक तो impedance, phasor diagram, phase angle और साथ के साथ इक्वेशन ऑफ करंट। तो यहाँ पर हम इक्वेशन ऑफ इंस्टेंटेनियस करंट को भी तवज्जो देंगे, ये आएगा। तो आप कभी यहां पर एक लाइन लिख लें, from phasor diagram it is clear that, लिख देते हैं from phasor diagram it is clear that. Sir clear क्या हुआ है हमको तो पता ही नहीं है। कल क्लियर ये हुआ है कि करंट या तो लीड करेगा, करंट लीड करेगा या क्या करेगा, लैग करेगा। कितने एंगल से, फाई एंगल से लीड भी कर सकता है और लैग भी कर सकता है, क्योंकि दो केस यहाँ पर प्रोड्यूस हो रहे हैं, इसलिए जो करंट की इक्वेशन बनेगी वो आएगी I equals to I naught sine omega t plus minus phi. बच्चों प्लस माइनस फाई क्यों लिखा ये समझ में आया, क्योंकि ये लीडिंग भी हो सकता है या लैगिंग भी हो सकता है। सर आई नॉट क्या है, आई नॉट तो मैक्स करंट है, आई नॉट मैक्सिमम करंट है जिसकी वैल्यू होती है वी नॉट बाय जेड, और जेड कितना होता है under root of R square plus X L minus X C का स्क्वायर। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा और आपको बोर्ड पे पूरा दिख भी रहा होगा। तो बच्चों ये टॉपिक उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा, पल्ले पड़ा होगा। पर इसके बाद एक और नया टॉपिक है जिसे हम कहते हैं resonance circuit, series LCR resonance circuit. वो क्या होता है वो अगले लेक्चर में ही देखेंगे, पर आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा उम्मीद करता हूँ। आप जल्दी से इसे नोट डाउन कर लें। कर लिया बच्चों? ठीक है, तो आपने इसे नोट डाउन किया। अब ये बताएं ये आपको कैसा लगा। कभी ये लेक्चर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को अच्छे से देखें, लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और अब चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। तो चलिए बच्चों, अब हम नए लेक्चर में मिलेंगे, जल्दी ही मिलेंगे, नई वीडियो के साथ मिलेंगे जिसमें हम रेजोनेंस सर्किट को पढ़ रहे होंगे। तब तक के लिए bye bye, tata, see you, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।